हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं AYfi online classes में। दोस्तों आज की इस क्लास में reasoning के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके दोस्तों कराएंगे, जिसमें दोस्तों टॉप फाइव क्वेश्चन दोस्तों आपके रोजाना इस क्लास में दोस्तों होते हैं। सभी फ्रेंड्स वीडियो को एक बार लाइक कर दें, वीडियो को अंत तक जरूर देखना। दोस्तों आप पांच क्वेश्चनों में से कितने क्वेश्चन सही कर पाए दोस्तों कमेंट में जरूर आंसर देना है। चलिए क्वेश्चनों को शुरू करते हैं दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन से। दोस्तों पहला प्रश्न है दोस्तों आपसे इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाएगा, यदि किसी भाषा में उंगली को पैर का अंगूठा कहा जाता है, पैर के अंगूठे को पैर कहा जाता है और पैर को हाथ का अंगूठा कहा जाता है, हाथ के अंगूठे को टखना। दोस्तों ये इस प्रकार के क्वेश्चन दोस्तों आपको किसी से संबंधित इसमें दर्शाएगा। टखना को हथेली कहा जाएगा, हथेली को घुटना कहा जाता है। किस भाषा में एक अशिक्षित व्यक्ति का हस्ताक्षर करने के लिए किस अंक का इस्तेमाल किया जाएगा और ऑप्शन आपके सामने दिए होंगे। इस प्रकार से काफ़ी सरल क्वेश्चन होता है दोस्तों। इसे करने का तरीका क्या है दोस्तों, आपको मैं ट्रिक आपको बता दूं दोस्तों, आपको करना क्या है। इस प्रकार का क्वेश्चन आपको दिखे तो आपको सबसे पहले दोस्तों क्वेश्चन को नहीं पढ़ना है, क्वेश्चन के लास्ट में दोस्तों आपसे पूछा क्या जा रहा है दोस्तों सबसे पहले उससे ही आप पढ़ लें। सबसे पहले दोस्तों आपसे पूछेगा फिर उस भाषा में एक अशिक्षित व्यक्ति हस्ताक्षर करने के लिए किस अंग का इस्तेमाल करेगा, यह आपसे पूछा गया है। यानी कि हस्ताक्षर करने के लिए दोस्तों हम किस अंग का इस्तेमाल करते हैं, तो हस्ताक्षर करने के लिए दोस्तों अंगूठे का इस्तेमाल करते हैं, हाथ के अंगूठे का, यानी कि हाथ की उंगली, अंगूठा या इनका दोस्तों याद रखना हाथ का इसमें इस्तेमाल किया जाता है। चलिए अब क्वेश्चन को दोस्तों देखिए, यदि किसी भाषा में उंगली को पैर का अंगूठा कहा जाता है, पैर के अंगूठे को पैर कहा जाता है और पैर के पैर को हाथ का अंगूठा कहा जाता है। दोस्तों हाथ के अंगूठे को टखना कहा जाता है। दोस्तों यह यहाँ से आपसे सीधा सा आपको पता चल गया, क्वेश्चन को पूरा पढ़ना नहीं है। हाथ के अंगूठे को क्या कहा जाता है, टखना कहा जा रहा है दोस्तों। हाथ का अंगूठा दोस्तों टखना कहा जा रहा है, अंगूठे को दोस्तों याद रखना है। तो दोस्तों ये टखना दोस्तों आपके किसमें दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी में दोस्तों आपसे पूछा गया अशिक्षित व्यक्ति हस्ताक्षर करने के लिए किस अंग का प्रयोग करेगा, तो टखना दोस्तों आपसे संबंधित टखने का संबंध इसमें दर्शाया गया है, हाथ के अंगूठे को टखना, यानी कि डी ऑप्शन आपका इसका सही आंसर हो जाएगा। आपको क्वेश्चन को पढ़ना नहीं है, अंत में आपको देखना है क्या पूछा जा रहा है, सीधा सा क्वेश्चन को पढ़ते जाएं और आंसर आपका तुरंत आ जाएगा। चलिए समझ में आ गया होगा, वीडियो को शेयर कर दें, जो नए जुड़े चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े। अगला क्वेश्चन है प्रश्न नंबर दूसरा दोस्तों, छह छात्र दिए हुए हैं दोस्तों, A B C D E F मैदान में बैठे हैं और दोस्तों ए और बी दिल्ली से हैं जबकि शेष बंगलौर से हैं दोस्तों, याद रखना है। डी और एफ लंबा है और अन्य जबकि अन्य छात्र बौने हैं दोस्तों, याद रखना है। ए सी और डी लड़कियां हैं जबकि अन्य लड़के हैं, कौन सी लंबी लड़की बंगलौर से दोस्तों, यह आपसे पूछा गया है। इस क्वेश्चन में भी दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे अंत में जो आपसे पूछा जा रहा है उसे पढ़ना है। सबसे पहले कौन सी लंबी लड़की बंगलौर से है दोस्तों आपसे पूछा गया है। चलिए इस क्वेश्चन को किस प्रकार से करेंगे, आपको दोस्तों याद रखना है A B C D E F मैदान में बैठे हैं, ए और बी दिल्ली से हैं दोस्तों। सबसे पहले आपको याद होना चाहिए ए एंड बी दोस्तों कहाँ से हैं दोस्तों, आपके दिल्ली से हैं, याद रखना। अब क्वेश्चन कौन सी लंबी बंगलौर से दोस्तों लंबी लड़की ए आपको देखिए। अब आगे बढ़ दोस्तों आपके बच्चे कौन से, सी डी और दोस्तों आपका ई, ये दोस्तों आपके बच्चे हैं। अब इसमें दे रखा है दोस्तों जबकि शेष बंगलौर से, ये सभी दोस्तों कहाँ से हैं, बंगलौर से हैं दोस्तों, याद रखना है।
इसे दोस्तों बी से हम डिनोट कर देते हैं, ये सभी बेंगलोर से हैं दोस्तों, याद रखना है। डी और एफ लंबा है, डी और दोस्तों आपका एक और बचा है दोस्तों इसमें एफ नंबर का और दोस्तों बचा है, ये आपके सभी बंगलोर से हैं। डी और एफ दोस्तों ये आपका डी हो गया और ये दोस्तों आपका एफ क्या है, लॉन्ग है, इनके लंबे हैं दोस्तों, याद रखना है। और आगे दोस्तों क्वेश्चन दे रखा है ए सी और डी लड़कियां हैं, ए सी और डी दोस्तों क्या हैं, लड़कियां हैं। ए आपका हो गया, ये दिल्ली से, इससे हमें कोई मतलब नहीं है। सी आपका दोस्तों ये गर्ल्स है, लड़की है। और दोस्तों डी यह भी दोस्तों क्या है, यह भी दोस्तों लड़की है दोस्तों, याद रखना है, यानी कि जी से हमने डिनोट कर दिया। जबकि अन्य लड़के दोस्तों ई आपका बॉयज हो गया और एफ भी दोस्तों आपके क्या है, बॉयज है। अन्य जबकि अन्य लड़के हैं। कौन सी लंबी लड़की बंगलौर से दोस्तों आपसे पूछा गया है, कौन सी लंबी लड़की, लड़की कौन कौन सी है दोस्तों याद रखना है। देखिए लड़की आपकी कौन सी है दोस्तों, एक तो ये सी, एक आपका डी है दोस्तों, यानी कि सी और डी दोस्तों ये सभी दोस्तों लड़कियां हैं। इसमें दोस्तों आपको बंगलौर से मतलब रखना है। तो इसमें दोस्तों लड़की ये दोस्तों सी दोस्तों लंबी नहीं है, जो जी है दोस्तों ये आपकी क्या है, लॉन्ग है इनकी, यानी कि डी, यानी लड़की दोस्तों आपकी जो डी है जो आपकी लॉन्ग है। तो इसमें दोस्तों ऑप्शन क्या हो जाएगा आपको याद रखना दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि डी ही दोस्तों जो लड़की है डी और एफ दो लंबे, तो डी दोस्तों बंगलौर से, तो यह लड़की है दोस्तों, डी ऑप्शन बी ऑप्शन आपका सही होगा, याद रखेंगे। चलिए समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ें। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने है, क्वेश्चन का आपको ध्यान से पढ़ना है दोस्तों, फिर आपको आंसर देना है दोस्तों। बैठक यह दोस्तों डायरेक्शन से संबंधित क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन को देखिए। दीपा ने उत्तर की ओर पचहत्तर मीटर की दूरी तय की, फिर वह बाईं ओर मुड़ी और लगभग 25 मीटर तक चली, फिर वह बाएं मुड़ी और 80 मीटर तक चली, अंत में 45 डिग्री कोण पर दाईं ओर मुड़ गई, अंत में वह किस दिशा में बढ़ गई दोस्तों। आपने दोस्तों मैंने कल भी क्वेश्चन आपको कराया था, उसमें दोस्तों इसमें थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है। उसमें दोस्तों आपको सीधा डायरेक्शन से संबंधित क्वेश्चन दिया गया, इधर से चला और फिर दोस्तों उत्तर की ओर चला, ये क्वेश्चन था। अब इसमें दोस्तों किया गया है, इसमें दोस्तों आपकी दूरी दे रखी है पचहत्तर मीटर, पच्चीस मीटर और पैंतालीस डिग्री दोस्तों, यानी कि दोनों प्रकार को दोस्तों इसमें मिक्स कर दिया गया है। तो इसे करना क्या है दोस्तों, किस प्रकार से करना है आप ध्यान से सुनेंगे दोस्तों, समझेंगे। चलिए क्वेश्चन को देखिए पढ़ते हैं। दीपा उत्तर की ओर पचहत्तर मीटर की दूरी पर तय करती है दोस्तों। अब देखिए ये दोस्तों आपको याद रखना दोस्तों, यहाँ से हम चले, दीपा दोस्तों ए पॉइंट से चली है और यह दोस्तों पचहत्तर मीटर की दूरी दोस्तों इसने तय की है। चलिए यह दोस्तों आपकी पचहत्तर मीटर की दूरी इसने तय की उत्तर की ओर। उत्तर दोस्तों ऊपर की ओर होता है, दिशा का आपको ज्ञान होना चाहिए दोस्तों। उत्तर आपकी ऊपर की ओर होगा, पूरब पश्चिम, ये होगा दोस्तों आपका पश्चिम और ये होगा दोस्तों आपको दक्षिण, याद रखना है। यह दोस्तों उत्तर की ओर पचहत्तर की मीटर की दूरी पर चली, फिर वह बाईं ओर मुड़ी। बायां और दायां आपको होना चाहिए दोस्तों, जो आपका लेफ्ट हैंड होता है वह दोस्तों आपका बायां होता है, बाईं ओर मुड़ी और लगभग 25 मीटर दोस्तों यहाँ से इस पॉइंट से बी पॉइंट से दोस्तों लगभग 25 मीटर दोस्तों ये आपकी चली है, यानी कि सी आपके सी पॉइंट तक दोस्तों, याद रखना 25 मीटर दोस्तों चली है यह दोस्तों इस दिशा में बाईं ओर चली है। फिर वह दोस्तों बाएं मुड़ी है, यहाँ से दोस्तों आपको बायां इसमें दोस्तों याद रखना, देखिए आपका ये दोस्तों बायां यहाँ पर होगा, याद रखना है, बायां किधर होगा, इधर साइड में होगा दोस्तों, याद रखना है। जो आपका आप आपका दोस्तों इस साइड में चलेंगे दोस्तों, सी की तरफ चलेंगे तो आपका बायां दोस्तों आपको इधर की साइड में होगा, नीचे की ओर दोस्तों याद रखना है। बायां आपका क्या हो जाएगा, नीचे की ओर दोस्तों याद रखना है। वह दोस्तों फिर कहाँ से, फिर वह बाएं मुड़ी और 80 मीटर चली दोस्तों, 80 मीटर वह दोस्तों चलेगी यहाँ तक दोस्तों, याद रखना है। चलिए दोस्तों वह कितने मीटर चली, नीचे की ओर 80 मीटर दोस्तों यहाँ से चली है, याद रखेंगे सभी। चलिए 80 मीटर चलने के बाद दोस्तों इसने अंत में वह 45 डिग्री के कोण पर दाईं ओर मुड़ गई। 45 डिग्री का कोण दोस्तों इन्होंने बनाया है। 45 डिग्री का कोण दोस्तों आपको पता होना चाहिए, 90 डिग्री का आधा कोण होता है 45 डिग्री, याद रखना 45 डिग्री के कोण पर दाईं ओर मुड़ गई है दोस्तों अंत में, याद रखना है। अब देखिए यहाँ से दोस्तों आपका, यहाँ से आपके देखिए दोस्तों आपको कन्फ्यूजन होगा, आपको परेशानी होगी, इसे किस प्रकार से आगे बढ़ना है। ये दोस्तों आपको यहाँ से दोस्तों 45 डिग्री के कोण पर दाईं ओर मुड़ रही है, यानी कि दाईं ओर दोस्तों ये आपको यहाँ से, चलिए मैं इसे दोस्तों आपको बताता हूँ, यहाँ से दोस्तों इसे आप मान लें, देखिए ये मान के चलें दोस्तों ये आपकी दिशा हो गई, ये आपके दोस्तों ऊपर से आप आ रहे हैं, यह दोस्तों आपका 90 डिग्री का कोण है, याद रखना है। यहाँ से दोस्तों ये कितनी चली है, 45 डिग्री कोण पर दाईं ओर चली है दोस्तों, दाईं ओर दोस्तों इधर चलेगी, दाएं किधर होगा, ऊपर से आएंगे दोस्तों, आपका जो राइट हैंड होगा दोस्तों इधर साइड में होगा, याद रखना है। वह दोस्तों दाईं ओर 45 डिग्री ये ये चलेगी दोस्तों, ये आपका हो जाएगा 90 डिग्री, तो इसने चला कितना 45 डिग्री के कोण पर दोस्तों यहाँ चलेगी, 45 डिग्री के कोण पर दोस्तों ये आपकी इस दिशा में 45 डिग्री कोण होगा, दाएं ओर मुड़ती है दोस्तों, याद रखना है। चलिए अब इसको देखिए कर लेते हैं हम। यहाँ से दोस्तों ये 45 डिग्री के कोण पर ई पॉइंट की ओर, ये आपका डी पॉइंट होगा, ये आपका ई पॉइंट होगा। यहाँ पर दोस्तों ये 45 डिग्री का कोण दोस्तों इसने बनाया है, याद रखना है। 45 डिग्री के कोण पर दोस्तों ये दाईं ओर मुड़ गई है। अंत में वह किस दिशा की ओर बढ़ रही है दोस्तों आपसे पूछा जाएगा। अंत में वह किस दिशा की ओर बढ़ रही है दोस्तों आपसे पूछा जाएगा। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को करने के लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, देखिए अब यह दोस्तों यहाँ से आपको पता होना चाहिए। देखिए मैं इस वाले इस वाले पार्ट को दोस्तों आपको इसमें यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको लिख रहा हूँ, ये आपका दोस्तों यहाँ पर ये आपका बन रहा है यहाँ से 45 डिग्री का कोण ई और डी पॉइंट ये होगा 45 डिग्री का कोण। अब देखिए दोस्तों याद रखना है, दिशा को आपको पता होना चाहिए, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण दोस्तों। अब आपके दोस्तों पश्चिम और दक्षिण के बीच में है दोस्तों, ये दोनों के बीच में है, तो यह दिशा दोस्तों कौन सी होगी, यह दोस्तों आपकी पूर्व, उत्तर पूरब, उत्तर पश्चिम, यह दोस्तों दक्षिण पूर्व, यह वाली दिशा दोस्तों याद रखना है। और यह दोस्तों आपकी कौन सी हो जाएगी, यह जो दिशा है दे रखी है दोस्तों याद रखना है, यह जो दिशा आपको दे रखी है दोस्तों यह कौन सी हो जाएगी, दक्षिण पश्चिम दिशा दोस्तों आपको याद रखना है। दक्षिण पश्चिम किस दिशा की किसमें दे रखा है दोस्तों, दक्षिण पश्चिम आपका ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, याद रखना है। ऑप्शन नंबर डी में आपका दोस्तों यह दिया हुआ है, याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, याद रखना है। काफ़ी लेंथी क्वेश्चन होता है दोस्तों, इसे सॉल्व करने के लिए आप यदि प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपका क्वेश्चन जल्दी ही सॉल्व हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा, दक्षिण पश्चिम, याद रखना है। चलिए आगे बढ़ें अगले क्वेश्चन की दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने सरल सा क्वेश्चन है, इसका आंसर फटाफट से देना है। नीचे दिए गए शब्दों को सार्थक अनुक्रम में व्यवस्थित करना है। काटना, डिश, सब्जी, बाजार और पाक कला, यह दोस्तों आपको दिया गया क्वेश्चन है। देखिए इसे करना किस प्रकार से याद रखना है। देखिए सबसे पहले दोस्तों आपको कहाँ पर जाएंगे, इनमें से दोस्तों सबसे पहले कहाँ जाएंगे आप, बाजार जाएंगे, याद रखना। सबसे पहले कहाँ जाएंगे, बाजार जाएंगे, फर्स्ट नंबर पे आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों बाजार से क्या लाएंगे हम दोस्तों, बाजार से सब्जी लेके आएंगे, सब्जी तीसरा नंबर हो गया। उसके बाद सब्जी को क्या करेंगे दोस्तों हम, सब्जी को काटने का कार्य किया जाएगा, यानी कि फर्स्ट नंबर का आ जाएगा काटना। उसके बाद दोस्तों इसकी क्या करना है, सब्जी को काटने के बाद में दोस्तों इसे कौन सी कला यानी कि किस प्रकार की दोस्तों सब्जी को बनाएं दोस्तों, पाक कला दोस्तों एक प्रकार है, इसमें दोस्तों इसे बनाएंगे। पांचवें नंबर का अंत में आएगा दोस्तों डिश, इनको वह आपकी डिश बनके तैयार हो गई है। ये आपका ऑप्शन किसमें दे रखा है, चार तीन एक पाँच दो, चार तीन एक पाँच दो, ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा, याद रखना है दोस्तों। एक बार सभी जो नए जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यह क्लासें दोस्तों आपकी रोजाना होती है, reasoning की इंपॉर्टेंट टॉपिकों के साथ में क्लासें दोस्तों इंपॉर्टेंट सवाल हैं जो आपके एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। वीडियो को शेयर करना, वीडियो को लाइक करना। चलिए अगले क्वेश्चन के ऊपर बढ़े, समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आज का अंतिम क्वेश्चन दोस्तों, इसका आंसर आपको फटाफट से कमेंट में देना है। आप दोस्तों अंत में देना है पांच क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं। क्वेश्चन दोस्तों है, नीचे दिए गए प्रश्न में चित्रों के सेट में कुछ अंकों को दिया गया है, यह मानते हुए कि प्रत्येक सेट में अंक समान पैटर्न का पालन करते हैं। प्रत्येक केस में लुप्त इस अक्षर का पता लगाएं। जो आपकी जो क्वेश्चन मार्क वाली संख्या है दोस्तों, इसका आपको पता लगाना है किस प्रकार से करना है। देखिए समझेंगे इसमें दोस्तों एक सौ उनहत्तर, एक सौ इक्कीस दोस्तों आपको सीधा सा समझ में आ रहा होगा। एक सौ इक्कीस दोस्तों आपका वर्ग होता है, एक सौ उनहत्तर भी दोस्तों स्क्वायर रूट होता है, याद रखना है। तो आपका इसमें स्क्वायर रूट किया होगा, आपको किस प्रकार से किया होगा दोस्तों, देखिए इसमें दे रखा फर्स्ट वाले में दोस्तों याद रखना वन प्लस, देखिए वन प्लस में थ्री प्लस में टू प्लस में सेवन, इसका दोस्तों स्क्वायर करते हैं। स्क्वायर करने पे क्या आएगा, यानी कि आपका दोस्तों याद रखना है सात और तीन दस, दो बारह और एक तेरह, तेरह का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों, इनका योग करने पर तेरह का स्क्वायर क्या होगा दोस्तों, याद रखना है एक सौ उनहत्तर आपका इस प्रकार से ये आया है। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट वाले में दोस्तों, इसमें देखिए A one plus two plus three plus में फाइव, ये आपने दोस्तों इसमें जोड़ किया, ये इसके दे रखे हैं वन टू थ्री और फाइव दोस्तों, इसका स्क्वायर करते हैं इनका दोस्तों पाँच और तीन आठ, दो दस और एक ग्यारह, ग्यारह इसका योग आया, ग्यारह का स्क्वायर क्या होगा एक सौ इक्कीस दोस्तों, बिल्कुल आपका सही है। इसी प्रकार से आगे नेक्स्ट पैटर्न में भी होगा, जो क्वेश्चन वाली, जो क्वेश्चन मार्क वाली जगह पर क्या आएगा याद रखना है, वन दोस्तों इस वाले को इसमें करते हैं वन प्लस में चार प्लस में पाँच प्लस में छः, जो सर्किल के बाहर दे रखे हैं दोस्तों इनका स्क्वायर करते हैं। स्क्वायर देखिए पहले जोड़ करते हैं छः चार दस बारह पंद्रह सोलह, इनका इनकी योग क्या आएगा, सोलह का स्क्वायर किया, सोलह का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों, अब आपको पता होना चाहिए, स्क्वायर रूट का पता होना चाहिए दोस्तों। सोलह का स्क्वायर कितना होता है, दो सौ छप्पन। कितना होता है दोस्तों, दो सौ छप्पन। इस क्वेश्चन वाली जगह पर दोस्तों दो सौ छप्पन आपका आएगा। किस ऑप्शन में रखा है, ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा, याद रखना है। डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही आंसर होगा दोस्तों, याद रखेंगे। तो ये थे दोस्तों आज के क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं रीजनिंग के। वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, जो नए जुड़े हैं दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, धन्यवाद।